Hello students, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एंड जुले। तो dear students, as you all know that uh, we are talking about constitutional design, that is the chapter, second chapter of class 9th political science. ठीक है स्टूडेंट्स, मैंने आपको पह-, इससे पहले पढ़ाया कि क्लास 9 Political Science के बारे में। क्लास 9 Political Science के जो सेकंड चैप्टर है कॉन्स्टिट्यूशनल डिज़ाइन, हमने इस चीज़ के बारे में आपको इससे पहले पढ़ाया। तो इस, इस चैप्टर में स्टूडेंट्स मैंने आपको बताया कि हमें दो कंट्रीज़ के बारे में पढ़ना है, एक हमें इंडिया के बारे में पढ़ना है, दूसरा हमें साउथ अफ्रीका के बारे में पढ़ना है। तो स्टूडेंट्स साउथ अफ्रीका के बारे में हमने देखा कि कैसे क्या हुआ, फिर क्या हुआ, लास्ट में कॉन्स्टिट्यूशन बना, फिर कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बना। तो स्टूडेंट्स आज हम देखेंगे, आ, इससे पहले भी हमने आपको बताया था कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में स्टूडेंट्स हमने आपको बताया था कि प्रॉब्लम्स फेस्ड, हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन बनाते समय किस किस्म के प्रॉब्लम्स या किस किस्म के मुश्किलात का सामना करना पड़ा। तो स्टूडेंट्स आज हम बताएंगे कि अब इसके बाद इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में फॉर्मेशन ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ी हिंदुस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन आइन को बनाने में। ठीक है स्टूडेंट्स, तो पहले यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि the makers of Indian constitution already knew what type of constitution they wanted and it our and our freedom struggle was also based upon it. Hindustan की कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वालों ने पहले से ही सोचा कि किस टाइप के कॉन्स्टिट्यूशन की हमें ज़रूरत है, क्योंकि जिस तरीके से हम आज़ाद हुए थे हमें इन सारे चीज़ों के बारे में, हमें मीन्स हिंदुस्तान के जो फ्रीडम स्ट्रगल के जो लोग थे उन सारे लोगों को इस चीज़ के बारे में मालूम था कि किस टाइप के कॉन्स्टिट्यूशंस को जो है हमें यहाँ पे बनाने हैं। ठीक है, तो dear students formation of Indian constitution में मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे कि हिंदुस्तान के आइन के बनाते समय आइन बनाने वालों को इस चीज़ के बारे में बखूबी नॉलेज था कि आइन को किस तरीके से बनाया जाए और किन चीज़ों को आइन में कॉन्स्टिट्यूशन में इंक्लूड किया जाए और किन चीज़ों को कॉन्स्टिट्यूशन से एक्सक्लूड किया जाए। तो dear students, the makers of Indian constitution already knew what type of constitution they wanted and our freedom struggle was also based upon it. ठीक है स्टूडेंट्स, तो सेकंड पॉइंट यहाँ पे फॉर्मेशन ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का हमें ये देखना है कि in 1928 Motilal Nehru and 8 other Congress leaders had already drafted the Indian Constitution with all the rights in it.
1928 में जब हिंदुस्तान आज़ाद नहीं हुए थे, हिंदुस्तान उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुए थे, आपको पता है, तो मोतीलाल नेहरू जो और उसके कुछ साथी जिसमें आठ कांग्रेस के लीडर्स थे, इन लोगों ने हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को पहले ही क्या किया, ड्राफ्ट किया। मतलब मतलब रफली इन लोगों ने एक ऐसा स्केच बनाया कि after independence what would be our constitution, ठीक है। तो मोतीलाल नेहरू और दूसरे कांग्रेस के लीडर्स ने 1928 में अभी हिंदुस्तान आज़ाद नहीं हो हुए थे, इन लोगों ने सोचा कि what would be the constitution of India after getting independence, Hindustan जो है आज़ाद होने के बाद किस किस्म के और किस प्रकार के आइन हिंदुस्तान में होनी चाहिए। इसी सिलसिले को डिस्कस करते हुए 1928 में मोतीलाल नेहरू और एट कांग्रेस लीडर्स ने क्या किया, एक कॉन्स्टिट्यूशन को ऑलरेडी ड्राफ्ट किया, रफली एक स्केच बनाया, ताकि आज़ादी होने के बाद हम ऐसे ही कुछ कॉन्स्टिट्यूशंस हम हिंदुस्तान के लिए बनाएँगे, ठीक है। तो number third, the experience gained by Indians working the legislative institutions under British was used while forming the constitutions. तीसरा चीज़ जो हिंदुस्तान को आइन बनाते समय Indian freedom Indian constitution makers ने जो चीज़ रियलाइज़ किया वो ये था कि भाई साहब इंडियंस जो वर्किंग करते थे, ठीक है, आज तक जो हमने अंग्रेज़ों के अंडर काम किया, आज तक जो हमने अंग्रेज़ों के लेजिस्लेटिव इंस्टीट्यूशंस में काम किया under Britishers, for example legislative councils जो ब्रिटिश के थे उसके अंडर जितने भी इंडियंस थे before independence they were used to working under the Britishers. इन्होंने इन्होंने क्या किया, इनके अंदर काम करते थे, हिंदुस्तानी काम करते थे, तो बहुत सारे इंडियंस जो है क्या किया इन लोगों ने, बहुत सारे एक्सपीरियंसेस गेन किया ब्रिटिश के अंदर बैठकर कि भाई साहब लेजिस्लेटिव इंस्टीट्यूशंस क्या होता है, लेजिस्लेटिव काउंसिल्स क्या होता है, काम कैसे करते हैं, लॉ क्या होता है, एक्ट क्या होता है, इन चीज़ों के बारे में यहाँ पे आज़ादी होने से पहले ब्रिटिशर्स से जो है क्या किया था, सबक सीख चुका था। तो बहुत सारे हिंदुस्तानियों ने क्या किया, ब्रिटिशर्स से उस टाइम पे जो है सबक सीखा कि भाई साहब आखिर कॉन्स्टिट्यूशन हम बनाएँगे तो कैसे बनाएँगे। तभी तो यहाँ पे लिखा है कि experience gained by the Indians, ठीक है, working in the legislative institution under British, ठीक है, तो ब्रिटिश के अंडर जो बैठकर जो कानून हमने सीखा वो बाद में जो है हमारे कानून बनाते समय काफ़ी ज़्यादा जो है इम्पोर्टेंस पैदा करते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे इसके बाद है number four, Our constitution adopted many good laws from the colonial rule like the Government of India Act 1935. हमारे इंडिया के जो आइन है, कॉन्स्टिट्यूशन है, उसने क्या किया, गुड लॉस को, अच्छे लॉस को, बेहतरीन लॉस को अडॉप्ट किया कि भाई साहब किस चीज़ से, कॉलोनियल रूल से। जब अंग्रेज़ यहाँ पे हुकूमत करते थे तो अंग्रेज़ों ने क्या किया था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 उसका नाम था, एक आइन बनाया था 1935 में, जिसका नाम रख दिया था अंग्रेज़ों ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। तो हम आज़ादी के बाद हमारे कॉन्स्टिट्यूशंस मेकर्स ने क्या किया भाई साहब की 1935 में जो अंग्रेज़ों ने आइन बनाया था उसमें अच्छे अच्छे चीज़ें हैं, चलो उसको निकाल के क्या करते हैं, अपने हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में इसको डाल देते हैं। तो कुछ लोगों ने क्या किया, 1935 में जो चीज़ें था उसको वहाँ से निकाल कर हिंदुस्तान की कॉन्स्टिट्यूशंस में इंक्लूड कर दिया आफ्टर इंडिपेंडेंस। इसके बाद नंबर फिफ्थ अवर स्टूडेंट्स क्या है, our constitution adopted good laws and policies from the constitutions of other democratic countries. देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पे 1947 में हम आज़ाद हुए, 1949 से हमने आइन बनाना शुरू किया लगभग, अ, 1946-7 से, तो इस 7 8 9 से, तो 1950 में हमारा यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन इम्प्लीमेंट हो जाते हैं। भाई साहब आपके पास कॉन्स्टिट्यूशन आपके हाथ में दे देते हैं जनाब अंबेडकर साहब। इसके बाद अवर कॉन्स्टिट्यूशन, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या किया, गुड लॉस और पॉलिसीज जो है दुनिया के दूसरे democratic countries, for example Britain, America, Ireland, Australia, Canada, ये कुछ ऐसे कंट्रीज थे जो इंडिया से पहले डेमोक्रेटिक बन चुका था। तो इंडियंस ने सोचा कि चलो भाई इस इन इनसे हम क्या करता है, अच्छी चीज़ों को निकाल कर अपने कॉन्स्टिट्यूशन में डाल देते हैं। तो इसके बाद कॉन्स्टिट्यूशनल कंस्टिट्यूएंट असेंबली आता है students. What is constituent assembly? तो स्टूडेंट्स मैं आपको यहाँ पे बताते चलूँ कि कंस्टिट्यूएंट असेंबली उस चीज़ को कहते हैं कि किसी भी देश में कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए पहले कंस्टिट्यूएंट असेंबली का होना ज़रूरी है। फॉर एग्जांपल अगर हम हिंदुस्तान की बात करेंगे तो हिंदुस्तान का जो एक बहुत बड़ा लेंथेस्ट, एक बहुत बड़ा लंबा आइन है, इस आइन को बनाने के लिए कंस्टिट्यूएंट असेंबली को जो है क्या किया, ऑर्गेनाइज किया। तो कंस्टिट्यूएंट असेंबली का मतलब ये है कि भाई साहब आप कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए क्या करते हो, असेंबल हो जाते हो। असेंबल मतलब डियर स्टूडेंट्स जमा हो जाना। तो तभी तो यहाँ पे लिखा है कि कंस्टिट्यूएंट असेंबली, ठीक है। हिंदुस्तान के आइन बनाते समय कंस्टिट्यूएंट असेंबली एक तैयार करते हैं, जहाँ पे एक रूम होता है, एक हॉल होता है, एक बड़ा कमरा होता है, वहाँ पे सारे कंस्टिट्यूएंट मेकर्स जो है जमा हो जाते हैं कि यहाँ पे डिस्कस करते हैं भाई साहब हम हिंदुस्तान के लिए कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बनाएंगे, क्या बनाएंगे, क्या हम इसमें डाल देंगे, क्या हम इसमें नहीं डाल देंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है डिस्कस होता है कंस्टिट्यूएंट असेंबली में। तो स्टूडेंट्स कंस्टिट्यूएंट असेंबली क्या है, इस चीज़ को लेकर आपको कंफ्यूज नहीं होना है। कंस्टिट्यूएंट असेंबली का मतलब ये है कि आप जो है आइन को बनाने से पहले हिंदुस्तान के या किसी और कंट्री के आइन को बनाने से पहले एक जमा हो जाते हो किसी एक हॉल में, ठीक है, किसी मकान में या किसी बिल्डिंग में आप जमा हो जाते हो। वहाँ पे आप सब जमा होकर डिस्कस करते हो कि भाई साहब कॉन्स्टिट्यूशन में क्या डालना है, क्या नहीं डालना है, ठीक है। उसी को कहते हैं कंस्टिट्यूएंट असेंबली। असेंबली में जमा होना, कंस्टिट्यूएंट मीन्स कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए जमा होना, ठीक है। तो जहाँ तक हिंदुस्तान की कंस्टिट्यूएंट असेंबली की बात है, the constitution makers were elected and a group of 299 member is called Constituent Assembly. Indian Constitution was adopted on 26 November 1949 and enforced on 26 January 1950. Hindustan की अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात करेंगे तो हिंदुस्तान की कंस्टिट्यूएंट असेंबली में दो सौ निन्यानवे मीन्स 299 मेंबर्स जो है मौजूद था। ये दो सौ निन्यानवे मेंबर्स हिंदुस्तान की कंस्टिट्यूएंट असेंबली में गैदर हो गए, जमा हो गए और डिस्कस करने लगे कि भाई साहब किस चीज़ों को हमें अपने कॉन्स्टिट्यूशन में इंक्लूड करना है, किस चीज़ों को हमें अपने कॉन्स्टिट्यूशन में इंक्लूड नहीं करना है, ठीक है। तो इसी सिलसिले में हिंदुस्तान के बहुत सारे जगहों से, अलग-अलग जगहों से कांग्रेस के कुछ लीडर्स, बाकी लोगों के कुछ लीडर्स, ठीक है, इलेक्शन हुआ था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में कौन बैठेगा कौन नहीं बैठेगा इस चीज़ के लिए। तो 299 टोटल मेंबर्स होते हैं जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में बैठकर बात करते हैं कि भाई साहब हिंदुस्तान के आइन किस टाइप के होने चाहिए। और लास्ट में आफ्टर ए लॉन्ग डिस्कशन, ठीक है, after 2 years 18 months and 11 days, यहाँ पे इस चीज़ को आप यहाँ पे एश्योर कर लो कि हिंदुस्तान के आइन को बनाने में लगभग 2 साल 11 महीने 18 दिन हिंदुस्तान के आइन को बनाने में लगा था, ठीक है। हिंदुस्तान के आइन को बनाना शुरू किया तो उसको कंप्लीट होने में 2 साल 11 महीने 18 दिन लगा था उसको कंप्लीट होने में, ठीक है। तो लास्ट में हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन तैयार हुआ जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की मदद से, जहां पे 299 मेंबर्स था, वहां पे लोगों ने डिस्कस किया, मीटिंग किया। तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमने मींस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो उस डिस्कशन में जो पार्टिसिपेंट्स थे, जो लोग थे, इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट किया बेटा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। और लास्ट में हमारे पास सौंप दिया, ये लो भाई साहब आपका कॉन्स्टिट्यूशन तैयार है 26 जनवरी 1950 को। तो बेटा हम इस 26 जनवरी 1950 को यौम जमहूरिया के नाम से मनाते हैं, that is called Republic Day of India.
इसके बाद बेटा हम ये बताएँगे why should we follow this, हमें इस कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो क्यों करना है, क्या मिलेगा हम इस, हमें, हम इस कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करके, क्या फ़ायदा है इस कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करने में, क्या इसमें अच्छाई है, क्या इसमें बुराई है। Let us talking about this. Made by very different types of people, everyone need was taken care of. Hindustan की आइन को हम क्यों फॉलो करेंगे? हिंदुस्तान की आइन को हम इसलिए फॉलो करेंगे बेटा क्योंकि डिफरेंट टाइप्स ऑफ पीपल्स ने इसको बनाया है, ठीक है। हिंदुस्तान के आइन को बनाते समय इसमें मुस्लिम, हिंदू, सिख, क्रिश्चियन और डिफरेंट टाइप्स के लोग, कांग्रेस के डिफरेंट पार्टीज़ के लोग थे, हर मज़ाहिब के लोग, हर इलाके के लोग, हर किस्म के लीडर्स, हर किस्म के सोच विचार रखने वाले लीडर्स, यकजहती की बात करने वाले, नेशनल इंटीग्रेशन की बात करने वाले लीडर्स मौजूद था। तो इसीलिए इस कॉन्स्टिट्यूशन को हर एक के बारे में सोचकर बनाया है भाई साहब। Hindus, Muslim, Christian, Sikhs, Parsi, Jains, Buddhism and whatever, atheist, ठीक है, जितने भी लोग हिंदुस्तान के इस सरजमीन पे रहते हैं सबके बारे में सोचकर कॉन्स्टिट्यूशन को फ्रेम किया गया है। इसीलिए हमें इस कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करना है। नंबर सेकंड, हमें इस कॉन्स्टिट्यूशन को क्यों फॉलो करना है? Dear students, no political party और social group has ever questioned the legitimacy of constitution. आज तक हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को बनकर 70 साल हुए हैं, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी ने या किसी भी सोशल ऑर्गेनाइजेशन ने आज तक जो है नो पॉलिटिकल पार्टी और सोशल ग्रुप किसी ने भी हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर क्वेश्चन नहीं किया है, because it is a perfect constitution. और इसमें टाइम टू टाइम अमेंडमेंट भी हो जाते हैं। भाई साहब, अगर कोई चीज़ कॉन्स्टिट्यूशन में गलत है या अगर कोई चीज़ कॉन्स्टिट्यूशन में पुराना है तो इसको हम चेंज कर सकता है due to constitutional amendment act. इसके बाद frame it after long debates and discussions. भाई साहब, हमें कॉन्स्टिट्यूशन को स्टूडेंट्स क्यों फॉलो करना है? क्योंकि इस कॉन्स्टिट्यूशन को फ्रेम किया है, बनाया है after long debates and discussions के। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जिसके बारे में मैंने आपको पहले बताया डियर स्टूडेंट्स, वहाँ पे लॉन्ग डिबेट्स हुआ था, बहुत ज़्यादा बहस व मुबाहिसा हुआ था कि भाई साहब हिंदूज के लिए क्या करेंगे, क्रिश्चियंस के लिए क्या करेंगे, मुस्लिम्स के लिए क्या करेंगे, क्या इस कॉन्स्टिट्यूशन के बनाने के बाद हमारे बीच में लड़ाई झगड़े नहीं होंगे, क्या इस कॉन्स्टिट्यूशन की वजह से हिंदुस्तान अमन के साथ रह पाएँगे, क्या इस कॉन्स्टिट्यूशन की वजह से हिंदुस्तान के हर एक सेक्शन की, हर एक लोगों की राइट्स पूरे हो जाएँगे। इन सारे चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए, इन सारी चीज़ों को डिबेट और डिस्कशन के बाद 2 साल 11 महीने 18 दिन के सोच विचार के बाद, कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोसेस के बाद इस कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया गया ताकि इसमें सबका वेलफेयर हो, सबको इंक्लूड किया जाए without any distinction, without any discrimination on the basis of caste, colour and creed and whatever.
इसीलिए हमें इस कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करना चाहिए। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे और एक टॉपिक है, इसी चैप्टर से रिलेट है, Gandhi ji desire for India written in Young India magazine in 1931। जो हमारा फादर ऑफ नेशन है बापू साहब है, जो हमारा सबसे बुजुर्ग लोग, अ, अजीम शख्सियत है हिंदुस्तान के, गांधी जी साहब क्या कहता है यहाँ पे, कहता है कि यंग इंडिया एक मैगजीन होता है बेटा, यहाँ पे एक मैगजीन होता है जिसका नाम होता है यंग इंडिया, जिसको 1931 में मीन्स 1931 में गांधी जी उसमें एक चीज़ लिखता है। क्या चीज़ लिखता है? देखो बेटा, गांधी जी साहब तो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने से पहले ही उसका इंतकाल हो गया। गांधी जी जो है इस दुनिया से चल बसे 1947 के आसपास ही, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के बाद या बनाते समय गांधी जी जिंदा नहीं था, लेकिन 1931 में आज़ादी से पहले गांधी जी का तमन्ना क्या था, उसका क्या विश था कि भाई साहब हिंदुस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन कैसा होना चाहिए। तो गांधी जी सोचता था कि अपने यंग इंडिया मैगजीन में लिखता है 1931 में, भाई साहब हमारे हिंदुस्तान में नो फॉरेन रूल, किसी भी तरीके के अंग्रेज़ों का हुकूमत नहीं होना चाहिए, इक्वालिटी होना चाहिए जहाँ पे हर मज़ाहिब के लोग रह सकता है, पीस इन सोसाइटी, समाज में अमन व शांति हारमोनी होनी चाहिए, नो अनटचेबिलिटी, बेटा किसी भी टाइप का अछूत या छूत छात सिस्टम नहीं होना चाहिए। आप कहोगे ये लोअर कास्ट है, ये अपर कास्ट है, मैं इसके हाथ से खाना नहीं खाऊंगा, मैं इसके खाना हाथ से खाना खाऊंगा, ऐसे चीज़ों को जो है गांधी जी मना करते हैं बेटा। Equal treatment of man and women. पहले ज़माने में हिंदुस्तान के लोग जो है काफ़ी नेरो नेरो थे, काफ़ी कंजर्वेटिव थे। औरतों को तालीम दे के क्या करना है, औरतें तालीम पढ़ के क्या करेंगे, वो गैर मजहबी हो जाएंगे, वो अपने मजहब को भूल जाएंगे, वो अपने संस्कार को भूल जाएंगे, वो अपने घर विचार को भूल जाएंगे, ठीक है। तो गांधी जी कहते हैं कि बेटा आप जो भी कहो औरतों और मर्दों दोनों को तालीम देना चाहिए। इसके बाद बेटा अगर आपके मन में एक सवाल है what is preamble, preamble क्या होता है, जिसके बारे में मैंने आपको बताया कि like a poem written in the starting of the constitution. Preamble जो है एक पोएम की तरह होता है, एक मतलब शायर जो लिखता है पोएम, उस टाइप के एक पोएम की तरह होता है जो कॉन्स्टिट्यूशन के स्टार्टिंग पे लिखते हैं। It contains all the philosophy and moral values on which the constitution has been built. बेटा प्रिएम्बल में क्या होता है जरा का, तो हर कंट्री के प्रिएम्बल होता है, उस प्रिएम्बल में ये लिख के होते हैं कि बेटा इस कॉन्स्टिट्यूशन में हमें क्या क्या पढ़ना है। Preamble is the introduction of constitution book, ये कॉन्स्टिट्यूशन की किताब की इंट्रोडक्शन होता है, that is called preamble. इसमें बेटा आपको बताए होते हैं कि आपका फिलोसफिकल और मॉरल वैल्यूज क्या है। साउथ अफ्रीका का फिलोसफिकल और मॉरल वैल्यूज अलग हो सकता है, हिंदुस्तान का अलग है। Provides the standard to examine any law and action of government to find out it is good or bad. यहाँ पे हमें एक स्टैंडर्ड प्रोवाइड करते हैं बेटा, आपको ज़िंदगी कैसे करने हैं, आपको कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो कैसे करने हैं, आपको किस टाइप के कॉन्स्टिट्यूशनल फिलॉसफी अडॉप्ट करने हैं, हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशनल फिलॉसफीज़ क्या है, पाकिस्तान अपने कॉन्स्टिट्यूशन के प्रिएम्बल में कहता है कि पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशनल फिलॉसफीज़ क्या है, साउथ अफ्रीका कहता है कि मेरे कॉन्स्टिट्यूशन की फिलॉसफीज़ क्या होना चाहिए। तो कहने का मतलब ये है कि preamble is all about the Indian constitutional philosophy और कॉन्स्टिट्यूशन का इंट्रोडक्शन होता है। तो इसी के साथ हमारा ये चैप्टर यहाँ पे ख़त्म हो जाते हैं स्टूडेंट्स। तो डियर स्टूडेंट्स, मैंने आपको यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल डिज़ाइंस के बारे में आपको पढ़ाया, आपको यहाँ पे नोट्स भी दिखाया स्टूडेंट्स। आप यहाँ पे नोट्स यहाँ से देखकर आप कॉपी पे लिख सकता है। इसके अलावा अगर आपको कोई किसी चीज़ की प्रॉब्लम्स हो जाते हैं तो आप मेरे नंबर पे कांटेक्ट कर सकता है। कॉन्स्टिट्यूशनल डिज़ाइन जो क्लास नाइन के Political Science का सेकंड चैप्टर है, यहीं पे अख्तिताम हो जाते हैं। इंशाअल्लाह उम्मीद करेंगे आप सब घर में अच्छे से होंगे। मिलते हैं आप सभी स्टूडेंट्स से नेक्स्ट वीडियो में एक नया चैप्टर और एक नया कहानी लेकर आप लोगों के सामने Political Science क्लास नाइन के। तब तक के लिए अपने इस ट्विटर सज्जाद हुसैन को दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़। Stay home and stay safe. Thank you so much.